दोस्तों, आज हम जो भी हैं वो हम अपनी आदतों का परिणाम है। अच्छी बात यह है कि इन आदतों को बदलकर हम अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं। हमारी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ पर ये आदतें बहुत गहरा असर डालती हैं। यदि हम अपने आप को अच्छा इंसान, बेहतर इंसान, कामयाब इंसान बनाना चाहते हैं तो हमें भी इन आदतों पे काम करना होगा। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि आदतें बनती कैसे हैं और पांच वो चीज़ें जानेंगे जिससे आप आदतों को बेहतर बना सकते हैं, उनको बदल सकते हैं। इन सारी चीज़ों को समझकर अपने जीवन के अंदर बहुत शानदार बदलाव कर सकते हैं। बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, आदतों को समझने के लिए, उनके प्रभाव को समझने के लिए और उनको बदला कैसे जाए समझने के लिए हम आइए जानते हैं पांच चीज़ों के बारे में। सबसे पहला, habit loop. हर एक आदत का एक लूप होता है जिसे हम habit loop बोलते हैं। इसके अंदर सबसे पहले क्यू होता है, यानी एक ट्रिगर होता है जिसकी वजह से हमें कोई भी काम करने की लत लग जाती है या जिसके लिए कोई भी चीज़ हमें प्रेरित करती है। इसे हम क्यू या ट्रिगर कहते हैं। दूसरा होता है routine. दोस्तों, जब वो ट्रिगर बार-बार आता है तो हमारी दिनचर्या में वो routine का रूप लेना शुरू कर देता है। और तीसरा होता है reward. जब उस routine के बनने से हमें कोई चीज़ अच्छी लगनी शुरू हो जाती है तब हम उसे अवार्ड देते हैं, और जब इसे अवार्ड देते हैं तो ये सबकॉन्शियस माइंड में गहरे दर्ज हो जाता है और एक आदत का रूप ले लेता है। दोस्तों, इस habit loop के कारण ही हम एक आदत के चक्कर में फंस जाते हैं। नंबर दो, golden rule of habit change. दोस्तों, यदि हम अपनी आदत को बदलना चाहते हैं, इस habit loop को तोड़ना चाहते हैं तो इसे किया जा सकता है। हमने समझा कि habit बनाने के अंदर, habit loop में आने के लिए हमें तीन चीजों की जरूरत होती है, क्यू, routine और reward. दोस्तों, इसमें से दो को बदलने की जरूरत नहीं है यदि हम आदत बदलना चाहते हैं, क्यू की और reward की। हमें सिर्फ अपने routine को बदलना है। दोस्तों, क्यू भी वही रहेगा, reward भी वही रहेगा, बस हमें routine में उस बुरी चीज की जगह अच्छी चीज लगा देनी है। मान लो आपको दिन के 11 बजे भूख लगती है, आप फिर बर्गर, पिज़्ज़ा या समोसा का ऑर्डर देते हैं, यह आपके डेली routine में शामिल है। दोस्तों, यहाँ पर आपको अपना routine बदलने की जरूरत है। आपको ट्रिगर भी हुआ भूख लगने का, आपको क्यू भी हुआ भूख लगने का, लेकिन आपने अपना routine बदल दिया। आपने पिज़्ज़ा और समोसा की जगह पर फल का ऑर्डर दे दिया। ये routine बदलने से आपका ना क्यों बदला, ना आपका reward बदला। Reward यहाँ पर भूख का शांत होना है, आपका डोपामिन रिलीज होकर आपको आनंद की प्राप्ति होना है। सिर्फ routine बदलने से ही आपकी आदत धीरे-धीरे बदलनी शुरू हो जाएगी। ये आदत बदलने का Golden Rule है। तीसरा, Keystone Habit. दोस्तों, छोटे-छोटे change लाकर हम जीवन के अंदर बड़े बदलाव कर सकते हैं और ये छोटे change आते हैं Keystone Habits के change करने से। जब हम Keystone Habits यानी छोटी-छोटी आदतों के अंदर सुधार लाते हैं तो हमारा जीवन स्तर ऊंचा होना शुरू हो जाता है, जीवन बेहतर होना शुरू हो जाता है। जैसे सुबह जल्दी उठकर सैर या जिम के लिए चले जाना, या फिर रात को जल्दी सोने की आदत डालना, या फिर 5 से 10 मिनट का मेडिटेशन शामिल करना, खाना खाने के बाद थोड़ी देर टहलना, या काम से बीच-बीच में 2-3 मिनट का ब्रेक लेकर शरीर को रेस्ट देना। तो इस तरह की छोटी-छोटी आदतें आपको शारीरिक, मानसिक और इंटेलेक्चुअली भी ताकत देने का और स्वस्थ रखने का काम करती हैं। नंबर 4, क्यू एनालिसिस। दोस्तों, आदत को बदलने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है क्यू को ध्यान से देखने का, ऑब्जर्व करने का, एनालाइज करने का। जब हम ट्रिगर पर ध्यान देना शुरू करते हैं और ये जानने का काम करते हैं कि किस ट्रिगर की वजह से हमें फलां आदत डलती है, तब चीज़ें बदलना शुरू हो जाती हैं। दोस्तों, यदि हम क्यू को समझ लें तो उस पे काम करके अपनी आदत को बदला जा सकता है। जब आप क्यू को समझ लेंगे तो आप अपने routine में बदलाव करके अपनी आदत को बदल सकते हैं। और पांचवें नंबर पर है Self-discipline और Willpower. दोस्तों, हम सब जानते हैं जीवन के अंदर अनुशासन के महत्व को और साथ में दृढ़ निश्चय यानी Willpower के महत्व को भी। यदि हम दृढ़ निश्चयी हो जाएं, अपने जीवन का एक शानदार routine बना लें, अनुशासन में जीवन यापन करें, तो किसी भी आदत को बदला जा सकता है। तो आदत को बदलने में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपकी दृढ़ निश्चय की शक्ति और इसके साथ-साथ आपका डिसिप्लिन यानी अनुशासन। दोस्तों, आज हमने जाना कि आदतें हमारे जीवन के अंदर कितना महत्वपूर्ण रोल प्ले करती हैं और आदतों को बदलकर हम अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं और साथ में ये भी कि इन आदतों को बदलने का तरीका क्या है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आप ऐसे ही लाइफ चेंजिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जिस विषय पर आप वीडियो चाहते हैं उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।